फ्रेंट्स अपने एक विवर हैं जिनकी उम्र 25 साल है उन्होंने बताया कि वो अपना circumcision करवाना चाहते हैं यानि कि अपने पेनिस के गलैंड के उपर जो फोर इसकिन है उसे कटवा के उसे सरजरी करवा के हटवाना चाहते हैं वो जानना ये चाहते हैं कि इस उम्र में यान नहीं सारी डीटेल आपको इस वीडियो में महत दूंगा तो अगर आप चाहते हैं कि सेक्स और फिटनेस से रिलेटर वीडियो आप तक आसानी से पहुंचे तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा हलो एवरीवन मैं डॉक्टर फारुक वैदूलाह आप सभी का आपके अपने चैनल पर सुआ गये थे जहाँ बाते होती हैं सेक्स और फिटनेस की फ्रेंट्स अगर आपकी उमर 18 साल से 65 साल के बीच में हैं और आपने इरादा कर लिया है कि मुझे सरकम सीजन करवाना है अब इसके पीछे रीजन कोई भी हो ये आपकी प्रसनल 24 हो या आप किसी बीमारी के शिकार हो अब किस तरीके की बीमारी आपके पेनिस में या फोर स चाहिए तो आपकी उमर 25 साल हो 45 साल हो या 65 साल हो आप किसी भी उमर में सरकम सीजन करवा सकते हैं अपने पेनिस के ग्लैंड के उपर पाई जाने वाले फोर स्किन को आप सरजरी करवा के हटवा सकते हैं इस से आपको कोई भी समस्या का सामना एज के हिसाब से नहीं करनी हो लेकिन जितनी भी बाते इस वीडियो में मैं आपको जादा उम्र होने के बाद सरकमसीजन के सवाल पर बताऊंगा वो मेरा प्रसनल एक्सपीरियंस होगा मैंने अपने लाइफ में बहुत से लोगों का सरकमसीजन अपनी देख रेक में करवाया है जिनके उम्र सिर्फ 25 साल न 60 साल के लोगों का भी मने सरकमसीजन अपनी देख रेक में करवाया है दो चीजों का आपको खियाeger है सबसे पहली चीज आपको पता करना है कि किसी मुस्लिम अलाके का जो सबसे बैस्ट सबसे टॉप सरकमसीजन करने वाला खतना करने वाला बनदा कौन है जो इसमें अगर आपको मिल जाता है तो आपको किसी सर्जन का सहारा लेने की जरूरत नहीं, इसी एक्सपर्ट बंदे से आपको अपना खतना अपना सरकमसिजन करवाने की जरूरत है, मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये एक्सपर्ट होते हैं और इनको मालूम होता है कि फोर इस स्किन को पेनिस में बैक करके रोल किस तरीके से करना है, इसे वो बहुत अच्छे से नहीं समझ पाते हैं, ये मेरा अपना मानना है, और जितनी बाते मैं आपको बता रहा हूँ, ये सिर्फ मेरा प्रसनल एक्सपरियंस नहीं है, कुछ लोग जो मेडिकल फील्ड से रहा है आपके सामने ओल एज में या जादा एज में पेनिस के सरकम सीजन के सवाल पे, जितने लोगों को हम लोगों ने देखा है, जो सर्जन का सहारा लिए है सरकम सीजन के लिए, अक्सर उनको बहुत परिशानियों का सामना करना पड़ा है, तो वो बेस्ट बंदा जो भर में जाके सरकम सीजन करता है, खतना करता है, वो आपकी प्रसनल 24 होनी चाहिए, वो नहीं मिलता है तो आप किसी भी सर्जन के पास जाके करवा सकते हैं, किसी भी तरीके की कोई परेशानी की बात नहीं है, दूसरी चीज़, जब कम उमर में खतना होता है, कम उमर में सरक तो अगर आपकी उम्र जादा है और जखम सूखने में थोड़ा सा वक्त लगता है तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं ख्याल बस इस बात का रखना है कि जो भी मेडिसिंद आपकी चल रही है उसे आप लगातार अच्छे से लेते रहेंगे और जब तक आपका जखम पूरी तरीके से सूख नहीं जाता आपको सेक्स या मैस्टरबेशन से बचना होगा क्योंकि अगर सेक्स या मैस्टरबेशन आप करेंगे और आगर जखम आपका हरा है पहले से ही उसमें जखम बना हुआ है तो फिर से जखम खुल आएगा और आपको प्राबbers Son Reins रागे इस उम्मीद के साथ आपसे विदा लेता हूँ, मेरी बात हैं, आपको समझ में आई होंगी, अगर आपको लगता हूँ, मैं मेरे वीडियो आपके लिए, आपका फेंट्स के लिए, इस सोसाइटी के लिए थोड़े से भी फायदे मन्द हैं, तो प्लीज लाइक, शेयर, कमें और सब्सक्राइब करना ना भूले, थैंक्स अलाट